ठीक हो गया जी। यहाँ पे हमारी जो एक असाइनमेंट है वो आपके सामने आती है, वो ये है कि जनाब आपने सपोर्ट वेक्टर रिग्रेसर को यूज़ करना है फॉर ए रिग्रेशन प्रॉब्लम। वो कोई भी डेटा ले सकते हैं आप, कहीं से भी उठा सकते हैं डेटा, और आपने उसको रिग्रेशन प्रॉब्लम के लिए यूज़ करना है यूजिंग सपोर्ट वेक्टर रिग्रेसर SVR, ठीक है, ताकि आपको पता चल जाए। और अगर आप चाहें तो आप आउटलायर डिटेक्शन के लिए सपोर्ट वेक्टर मशीन्स कैसे यूज़ होते हैं वो भी चेक कर सकते हैं। दैट इज़ योर असाइनमेंट जो आपने कल तक करनी है। ठीक हो गया।